हाई दोस्तों नमस्कार स्वागत है आपका इलीजन स्रीश के पार्ट 7 में दोस्तों आप में से कई वीवर्स ने मुझे ये बुचा कि भाई इलीशन वीडियो देखने से हमारे दिमाग कमजोर या खराब तो नहीं हो जाते तो दोस्तों मैं आपको बता दू कि इलीशन दिमाग की सेल्स कुछ हद तक विक्सित हो जाती है या फिर यू कहें कि आपके दिमाग के सोचने की छम्टा एक लेवल और विक्सित हो जाता है आई होप अब आप मेरे बात को समझ गये होंगे और इलीशन के फाइदे के बारे में जान गये होगे तो चलिए अब हम वीड बताने से पहले मैं आपको इस इमेज का सही जवाब बता देता हूं तो दोस्तों मैंने आप से इस इमेज में ये बताने को कहा था कि इस इमेज में आपको कितने इंसान नजर आ रहे हैं और जिसका सही जवाब था दो चलिए मैं आपको दिखाता हूं ये एक और इसको उल झाल झाल चलिए अब ये सब आते हुबी पिछली वीडियो की अब आते हैं आज के पांस नए एलिशन वीडियो के नमबर एक इस ही मेश को जड़ा ध्यान से देख लेए इसमें आपको एक मेडर की तस्वीर नजर आ रहा होगा लेकिन इस तस्वीर में आपको कुछ और नजर आ रहा है आई धिक नहीं अगर हां तो कमेंट में जरू बदाईएगा चलो इस तस्वीर के आगे की वीडियो हम देखते हैं आखिर क्या है इस तस्वीर में नमबर दो ये देखने में आपको एक इंसान की आँख नजर आ रही होगी लेकिन सवाल या हुटता है कि क्या ये एक पेंटिंग है जिसमें आँख बनी है आपको क्या लगता है अगर आपको जो भी लगता है कमेंट में हमें चेवरू बताईएगा I think मेरे हिसाब से आपको ये एक पेंटिंग ही दिखाई पड़ रही है लेकिन अब जड़ा इसके आगे का कमाल तो देखिए क्या हुआ आगे दो का न नमबर तेन अब ये वाला इलूशन देखिए इसमें आपको एक लड़की की तस्वीर नजर आ रही होगी जो एक पेंटिंग की तरह नजर आ रही है अब आप सोच रहे होंगे कि ये बिल्कुल नमबर दो वाली की तरह है इसमें भी वही हाल है लेकिन दोस्तों ये वैसा बिल्कुल नहीं है अब आगे आप खुदी देख लीजिए क्या है इसमें क्यू है रह गया न नमबर चार ये इल्यूशन बहुत ही कमाल का है क्योंकि ये इल्यूशन आपके आखों को धोखा देने वाला है और हाँ दोस्तों इस इल्यूशन को 30 सिकेंट तक देखने के बाद आप अपने हाथों को देखिएगा आपके हाथ कुछ इस तरह दिखाई देने लगेंगे तो चलिए टाइम स्टार्ट होता है अब अब आप जड़ा अपने हाथों को ध्यान से देखिएगें क्यों हो रहा है ना कमाल नमबर पाँच सामने स्क्रीन पे आपको दो डॉट नजर आ रहे होगे अब आपको ये दोनों डॉट को देख कर बताना है कि कौन सा छोटा है कौन सा बड़ा है राइट या लेप्ट दाया या फिर बाया आप अपने अंसर या नि उत्तर को कमेंट बॉक्स में दे दीजिए अगर आपने सही अंसर दिया या फिर बताया मैं आपका नाम अगली आने वाले इलूशन वीडियो पार्ट एट में ले कराऊंगा तो चलिए ध्यान से इस इमेज को देखिया और सही अंसर दिजिए ताकि मैं आपका नाम अगली वीडियो में ले कराऊंगा तो चलिए अब आप वीडियो को लाइक करतीजिए और चैनल को सब्स्क्राइब करके फेल आइकान को प्रेश करतीजिए ताकि अगली वीडियो आपको मिल जाए और मैं आपको फिर मिलता हूँ अगली वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद और गुडबाई और टेक पिया